शरीर में मौजूद एक सौ चौदह चक्रों की बात करें तो चक्र शब्द का अर्थ है पहिया, लेकिन हम जिसकी बात कर रहे हैं वो है शरीर की नाड़ियों या ऊर्जा मार्गों का मिलन बिंदु। ये मार्ग हमेशा त्रिकोण के आकार में मिलते हैं। पहिए का मतलब है गोल। निश्चित रूप से त्रिकोण आकार वाले पहिए ज्यादा जैजी दिखेंगे। वो हमेशा त्रिकोण के आकार में मिलते हैं, लेकिन हम उन्हें चक्र कहते हैं क्योंकि जब हम उन्हें किसी में देखते हैं तो वो गोलाकार ज्यादा दिखते हैं, क्योंकि वो एक विशेष आयाम की ऊर्जा फैलाते हैं। क्योंकि वे फैलाते हैं और हर फैलाव हमेशा गोलाकार में होता है। आप एक झील में त्रिकोण पत्थर फेंकें फिर भी लहरें गोलाकार होती हैं, है ना? इसी तरह से ये एक त्रिकोण है, पर जब हम इसे देखते हैं तो ये गोल होता है। और एक और चीज है कि ये एक आयाम से दूसरे तक गति दर्शाता है। हम कहते हैं कि ये एक चक्र है क्योंकि ये आपको उस पार ले जाता है। तो प्रणाली में एक सौ चौदह चक्र हैं। मुख्य चक्र, और भी चक्र हैं। मुख्य चक्र जिन पर काम किया जा सकता है वो एक सौ चौदह हैं। इन एक सौ चौदह में से दो भौतिक शरीर के बाहर होते हैं, एक सौ बारह शरीर में होते हैं। इन एक सौ बारह में से चार के बारे में ज्यादा कुछ नहीं करना होता, यानी अगर आप बाकी के चक्रों पर काम करें तो ये अपने आप जागृत हो जाएंगे। इन पर काम करने के लिए प्रणाली की जरूरत नहीं है। तो एक सौ आठ वो चीजें जिन पर असल में काम किया जा सकता है। ये एक सौ आठ वो संख्या है जिसने इस प्रणाली में इसीलिए अभिव्यक्ति पाई है क्योंकि एक सौ आठ एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है या एक महत्वपूर्ण संख्या है सौर्य मंडल की रचना में। सूर्य और धरती के बीच की दूरी सूर्य के व्यास की एक सौ आठ गुना है। चांद और धरती के बीच की दूरी चांद के व्यास की एक सौ आठ गुना है। कई रूपों में आप देखेंगे कि एक सौ आठ अनुपात है सौर्य मंडल की रचना में। हठ योग की महत्वपूर्ण चीज है लगातार ये स्वीकार करना कि इस शरीर ने ये रूप लिया है और ये शरीर इस तरह की अभिव्यक्ति बना है। इसका मुख्य कारण है कि कुम्हार की चाक इस तरह है क्योंकि सौर्य मंडल ऐसा है, इसीलिए ये अभिव्यक्ति है। तो आदि योगी ने बहुत स्पष्ट कहा है कि अगर इंसानी शरीर को और विकसित होना है तो कुछ बड़े या प्रचंड बदलाव होने होंगे।
सौर्यमंडल की बनावट में। सिर्फ तब इंसानी शरीर का ढांचा बदलेगा क्योंकि ये पूरा विकसित हो गया है भौतिक ढांचे के स्तर पर। एक सामान्य जीवन जीने के लिए, एक पूरा भौतिक जीवन जीने के लिए आपको सिर्फ इक्कीस चक्रों की जरूरत होती है। आपके शरीर के इक्कीस चक्र अच्छे से काम कर रहे हों तो कोई नहीं सोचेगा कि आप में कोई कमी है। आप एक पूरे इंसान होंगे। तो सिर्फ इक्कीस की जरूरत है एक पूरा जीवन जीने के लिए। बाकी सिर्फ बोध के ऊंचे आयामों के बारे में है कि आप बस इंसान नहीं हैं। इंसान अपनी पूरी क्षमता में तब तक नहीं खिलेगा जब तक कि आप उसके लिए सही वातावरण नहीं बनाएं, भीतरी और बाहरी, पर सौभाग्य से मुख्य रूप से भीतरी। अगर आप अगर आप तिरसठ चक्र सक्रिय कर लें तो आप काफी शक्तिशाली तरीके से ट्रांसमिट कर सकते हैं। ये प्रतीक है तमिल संस्कृति का, जो तिरसठ नयनमार पर आधारित है। वो उन्हें तिरसठ संत कहते हैं जिन्होंने तमिल संस्कृति को बड़े रूप में रूपांतरित किया। वो हर किसी के जीवन में अध्यात्म ले आए। एक चीज है कि तिरसठ लोग, हो सकता है ज्यादा लोग रहे हों, लेकिन प्रतीक बनाने के लिए उन्होंने वो लोग छोड़ दिए और सिर्फ तिरसठ बताए। आप किसी भी मंदिर में जाएं, आपको छोटी छोटी मूर्तियां मिलेंगी, तिरसठ मूर्तियां। क्योंकि अगर आप में तिरसठ चक्र सक्रिय हैं तो हम कहते हैं कि आप एक संत हैं, आप बनने लगे हैं, शुरुआती संत हैं। अगर आप में चौरासी सक्रिय हैं तो आपने कई सीमाएं पार कर ली हैं जो आमतौर पर लोग सोचते हैं कि अति मानवीय हैं। अगर आप एक सौ आठ तक पहुंच जाएं, इसका मतलब है कि आप पूरे वहां तक पहुंच गए। एक सौ चौदह या पूरे सक्रिय होने का मतलब है आप और वो एक हो गए हैं, कोई फर्क नहीं है। अगर आप ग्रहणशील हो जाएं तो मुझे वहां आकर आपको चीजें समझाने की जरूरत नहीं। किसी को आपको ये नहीं सिखाना होगा कि कैसे झुकना है, क्या करना है। आप इंसानी मशीन के बारे में सब कुछ जान जाएंगे, सब कुछ, इसके मूल से इसके परम तक।